हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर A.K.SINGH और आज जो हम कर रहे हैं तैयारी किसकी, KVS की। और KVS में भी आज हम किसका टॉपिक यानी साइको का टॉपिक लेंगे। नेक्स्ट टॉपिक जो आपका आएगा आपके अंडरस्टैंडिंग टीचिंग लर्निंग में चल रहा है, तो हम सेकंड यूनिट में चल रहे हैं। तो अभी तक हमारा सेकंड यूनिट का लास्ट तीन चार टॉपिक बचे हैं। तो आज है इंस्ट्रक्शन मटेरियल एंड रिसोर्सेज, यानी कि इंस्ट्रक्शनल यानी इंस्ट्रक्शनल मटेरियल एंड रिसोर्स। अब ये चीज़ क्यों इम्पोर्टेंट है, क्या होती है, ये आपको पता है भाई। अनुदेशनात्मक सामग्री क्या है? अनुदेशनात्मक सामग्री, अनुदेशनात्मक सामग्री होती क्या है, कोई ये बता सकता है? अनुदेशनात्मक सामग्री क्यों जरूरी है ये बता सकता है? भाई सीधे सीधे आप एक चीज़ को लेके चलें, हिंदी में हम जब पढ़ रहे हैं तो अनुदेशनात्मक सामग्री, अभी थोड़ी सी स्पीड हम जल्दी करेंगे क्योंकि आपका वैसे तो आपके मार्च में ही होंगे पेपर, पर टेंटेटिव डेट शीट के अनुसार आ चुकी है, वो भी इम्पोर्टेंट रख के चलते हैं। अनुदेशनात्मक सामग्री, भाई इसी नाम से आपको पता चल रहा होगा, निर्देश देना या किसी भी निर्देश के द्वारा हमें कार्य कराते हैं, यानी कि ये किसी भी कार्य को कराने के लिए निर्देश देने का कार्य करती है। जैसे, जैसे क्या, शिक्षण क्षेत्र में अलग-अलग बातें होती हैं। एक अध्यापक ने जिन जिन वस्तुओं से छात्रों को निर्देश देता है उसको क्या कहेंगे, अनुदेशनात्मक सामग्री, या फिर क्या कहेंगे, एक टीचर या अध्यापक जिन जिन वस्तुओं से छात्रों को निर्देश देता है, उन सभी को हम अनुदेशात्मक सामग्री कहते हैं। तो क्या कहते हैं? अनुदेशनात्मक सामग्री। अब अनुदेशनात्मक सामग्री क्या होती है? भाई शिक्षक की किताब, मौखिक रूप, वस्तुओं का इस्तेमाल। भाई सीधे सीधे आपने एक नाम सुना होगा टीएलएम का, टीएलएम, ये सारी अनुदेशनात्मक सामग्री है। सीधी सीधी नो बकवास, मेंटोस खाओ एक चीज़ को और वो कर दो टीएलएम। अब टीएलएम में क्या क्या आते हैं भाई? टीएलएम में आपकी बुक भी आ जाएगी, मौखिक रूप भी आ जाएगा, वस्तुएं भी आ जाएंगी, कोई चीज़ आप यूज़ कर रहे हो यानी कि टीचिंग लर्निंग मटेरियल में कोई भी दुनिया की कोई भी, आप चाहे वो पेन यूज़ कर रहे हो, अगर आप टीएलएम को यूज़ करना जानते हो, चाहे आप वो पेन यूज़ कर रहे हो। बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो बीएड या डीएड या कहीं भी अपने टीचिंग के लिए नहीं जाते तो उन्हें टीएलएम का यूज़ करना भी नहीं आता, और जाते भी हैं तो वो सिर्फ ब्लैक बोर्ड को यूज़ करते हैं। आज तक कोई भी, चाहे वो साइंस का हो, मैं कहता हूँ साइंस हो, एसएसटी हो, कॉमर्स वाले को तो छोड़ दीजिए, कॉमर्स वाले टीचिंग के लिए मैं वो तो एक एक्सपेंसिव केस है मान के चलते हैं। साइंस और मैथ वाले आज तक मुझे ये बता दीजिए, चलिए हिंदी और इंग्लिश वाले भी ले लेते हैं हम, हिंदी और इंग्लिश वाले बताइए, किसी ने आज तक अपने टीएलएम को यूज़ किया है? टीएलएम को पढ़ाते टाइम यूज़ किया है? और पढ़ाते टाइम आपने यूज़ भी किया हो, अब चारों से ये क्वेश्चन पूछा जाता है, आपने ब्लैक बोर्ड पर कभी बच्चे को बुलाकर उस चीज़ को कहा है आप लिखिए। अगर इंग्लिश वाला बच्चा, चलिए मैथ्स वाला बच्चा है, मैथ्स वाले बच्चे ने या मैथ्स वाले टीचर ने कभी आपने बच्चे को बुलाकर सॉल्व करवाया है क्वेश्चन? कभी ये कहा है कि टू प्लस डैश प्लस ये क्या होगा, कितना होगा, ये सॉल्व करा है? साइंस वाले ने ये सॉल्व किया है कि इसके बीच में क्या आएगा, यहाँ पर डैश लगाकर। हिंदी वाले ने क्या कहें, कुछ भी ले लेते हैं, मान लीजिए ये ले लेते हैं, सामग्री ही ले लेते हैं, सामग्री यहाँ क्या आएगा, ये इस तरह करवाया है। इंग्लिश वाले ने री, इसके आगे क्या लगेगा, ये सॉल्व करा है नहीं कराया है। तो यही कमी है हमारी टीचिंग में और टीचिंग स्किल्स में। अगर आपको टीचिंग स्किल्स बेहतर पता होंगी तो टीएलएम का यूज़ भी आपको पता होगा। तो टीएलएम का यूज़ ये सब चीज़ें को, यानी कि ज्ञान को आसानी से बच्चों तक पहुंचाने के लिए टीएलएम का यूज़ होता है। यानी इंस्ट्रक्शन मटेरियल यानी अनुदेशनात्मक सामग्री सारी इसलिए यूज़ होती हैं। ठीक है बच्चों, ये था आपका छोटा सा टॉपिक। अब चलिए अब हम थोड़ा सा इसे डिटेल में पढ़ लेते हैं। इसमें क्या आ गया, वे सभी चीजें जो टीचर बच्चों या बच्चे को, कुछ भी कर लिए, बच्चे बच्चों को, को ज्ञान का पूरा सौ प्रतिशत देने के लिए सामग्री, सामग्री तो करता है, सामग्री यूज करता है, उसे टीएलएम कहते हैं। और टीएलएम की फुल फॉर्म क्या है भाई? टीचिंग लर्निंग मटेरियल, यानी कि क्या है, टीचिंग लर्निंग मटेरियल, ठीक है, टीचिंग लर्निंग मटेरियल। अब आगे आपको समझ में, चलिए अब आगे चलते हैं। अब इसकी विशेषता क्या है, जल्दी जल्दी करते हैं क्योंकि हमें दूसरा भी आज ही टॉपिक, दो टॉपिक मैं कवर करूंगा आज। विशेषताएं, विशेषता क्या है, अध्यापक का ज्ञान के प्रति, यानी कि बच्चों का ज्ञान के प्रति रुझाव रहता है। अध्यापक चीज़ों को ज़्यादा समझा पाता है। अध्यापक पाठ में या फिर एक तरह से लेसन में जो भी चीज़ दी गई उसको पूरा ज्ञान, यानी कि चलिए लिख भी लेते हैं हम, ज्ञान को पूरा देने में मदद करता है।
और क्या है, पाठ में जो ज्ञान है वो पूरा बच्चों तक है। और क्या आएगा, प्रभावशाली ज्ञान होता है। और इसमें क्या होता है, सबसे इम्पोर्टेंट बात, बच्चे बोर नहीं होते, बच्चे क्या नाम ऊबते नहीं हैं, समय से क्या नाम चीज़ें पूरी हो जाती है, तो ये सब चीज़ें आएंगी। ठीक है बच्चों, ये था आपका क्या। अब जो नेक्स्ट, यानी कि आप जो कह रहे होंगे, ये कह रहे होंगे कि रिसोर्सेज क्या हैं। रिसोर्सेज में आपके भैया बता तो दिए मैंने, इंस्ट्रक्शन मटेरियल क्या है, इंस्ट्रक्शन मटेरियल के रिसोर्स क्या है। भाई रिसोर्स क्या है, रेडियो हो गया, ठीक है, कंप्यूटर हो गया, स्मार्ट बोर्ड हो गया, किताब हो गई, पेन हो गया, पूरी दुनिया में। चलिए आखिरी में लेके चलते हैं, ये है, ठीक है। अब आप कोई भी टॉपिक ले लीजिए, मान लीजिए हम ले लेते हैं, एक मिनट में सही तरह बैठ जाऊं थोड़ा सा, हम्म, मान लीजिए आपका कोई भी टॉपिक है, हम लेके चलते हैं, हम्म, कोई भी एक टॉपिक बताइए जो चलते हैं लेके। आजकल का टॉपिक क्या चल रहा है, आजकल का टॉपिक है, चलिए फ़ोन का टॉपिक ही लेके चलते हैं, फ़ोन का लेके चलते हैं क्योंकि फ़ोन आपके सबके पास है। ठीक है, अब टीचर को पढ़ाना है आई सी टी में फ़ोन के बारे में बताना है। फ़ोन के बारे में भाई स्कूल में तो आप फ़ोन लेके जाओगे नहीं, तो मतलब बच्चों के पास फ़ोन नहीं होगा, आपके पास टीचर है, एज ए टीचर आपके पास फ़ोन होगा, तो आई सी टी बच्चे आपके पास फ़ोन नहीं होगा तो आप कैसे पढ़ाओगे? अपना फ़ोन दिखाओगे, फ़ोन की चित्र दिखाओगे, स्मार्ट बोर्ड पे फ़ोन दिखाओगे, वीडियोग्राफी दिखाओगे, फ़ोन के इम्पैक्ट बताओगे, उसकी चीज़ें बताओगे। तो आपके पास फ़ोन है, यानी कि प्रदर्शन करने के लिए फ़ोन है, और नहीं भी है तो आपने स्मार्ट बोर्ड पे फ़ोन यूज़ करा, यानी कि स्मार्ट बोर्ड पे आपने फ़ोन यूज़ करा, तो वो स्मार्ट बोर्ड आपका जो फ़ोन आपने प्रदर्शन किया, एक डमी यूज़ किया, चार्ट पेपर पे दिखाया, वो सारे जो इंस्ट्रक्शन है, वो रिसोर्सेज जो है वो टी एल एम में यानी इंस्ट्रक्शनल मटेरियल में आते हैं। ये आपका चैप्टर है छोटा सा, ठीक है बच्चों, ये सब चीज़ें आपको समझनी है। तो ठीक है, अब इसके बाद जो चैप्टर है वो है आईसीटी का। आईसीटी का इसलिए मैंने आईसीटी वाला ये वाला उदाहरण लिया है।
चलिए, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.